हेलो दोस्तों, नमस्ते। My Universe Tarot में आप सबका स्वागत करती हूँ। My soul family, my viewers, my subscribers, God bless you. आप सब स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, अपने लाइफ में आगे बढ़ रहे होंगे। डियर, आज का भी जो मैं वीडियो लेकर आई हूँ आपके पार्टनर के आज दोपहर की एनर्जी। तो आज दोपहर आपके पार्टनर क्या महसूस कर रहे हैं, उनका मूड कैसा है और उनका एक्शन क्या होगा, उनके दिल और दिमाग में क्या कुछ चल रहा है आपके लिए अभी इसी वक्त। तो आज दोपहर की एनर्जी में आपके पार्टनर की एनर्जी क्या है, एंजल्स प्लीज गाइड करें, डिवाइन गाइड करें। कलेक्टिव रीडिंग है, सारे साइन के लोग देख सकते हैं, male female married unmarried सबके लिए है। तो वीडियो को ध्यान से सुनना है और जितनी भी एनर्जी आपसे रेजोनेट है उतना लेना है, बाकी को जाने देना है। एंजल्स प्लीज गाइड करें, एंजल्स प्लीज गाइड करें, और आर्केंजल शक्ति गाइड करें। अपने पर्सन का नाम ले लीजिए, मन ही मन में उनको याद कीजिए, तीन बार लीजिए और इंटेंशन सही रखिए। Angels male female married unmarried सबके लिए है। आज दोपहर की एनर्जी व्यूअर्स के पार्टनर्स की मोमेंट टू मोमेंट। देखिए, इस पर्सन के अंदर अभी बहुत सारे एनर्जी में उतार चढ़ाव चल रहा है इस वक्त, याद रखिएगा। आपके पार्टनर की पूरी तरह की एनर्जी जो है वो बैलेंस नहीं चल रही है, ठीक है। अभी इस वक्त की एनर्जी है मिक्स एनर्जी, कभी बहुत प्यार है तो कभी गुस्सा है, कभी जिद है, कभी स्ट्रेस है, कभी आपके लिए अनकंडीशनल लव है। तो यहाँ बहुत सारे व्यूअर्स आपके पार्टनर की एनर्जी में एक मैं देख पा रही हूँ कि बहुत सारे चेंजेस लाने की वो कोशिश लगातार किए जा रहे हैं, बट <clears throat> ये चाहते हैं सब कुछ ठीक करना। अच्छा, isolation, the fool and mind. हम्म, तो आज की एनर्जी में देखती हूँ और बाकी बाकी पार्टनर की एनर्जी। हम्म, आज दोपहर की एनर्जी व्यूअर्स के पार्टनर्स की प्लीज गाइड करें, डिवाइन गाइड करें। आज की एनर्जी कहा ना, देखिए सारे कार्ड्स वैसे ही आ रहे हैं क्योंकि कहीं ना कहीं आपके पार्टनर डिस्टर्ब दिख रहे हैं, ठीक है। बहुत अच्छी आजकल की एनर्जी नहीं निकल पा रही है। एक चेंज जरूर दिखाई दे रहा है कि काफ़ी कोशिश कर रहे हैं रिलेशनशिप में चेंज लाने का, अपने लाइफ में चेंज लाने का, बैलेंस करने का, बट ऐसा हो नहीं पा रहा है। <clears throat> बहुत उतार चढ़ाव चल रहा है, ठीक है। एनर्जी में भी उतार चढ़ाव की एनर्जी काफ़ी चल रही है। कभी बहुत अच्छा फील होता है, कभी मूड स्विंग्स होते हैं, कभी बहुत प्यार आता है, कभी लगता है सारी दुनिया एक तरफ और एक तरफ आप, इस तरह की वाइब्रेशन है आजकल। समझ में नहीं आ रहा कि वो करे तो क्या करे, माइंड बहुत डिस्टर्ब है, परेशान है। आपको खोना भी नहीं चाहते हैं। अगर इन्होंने आपके साथ कुछ चीज़ें सही नहीं की है तो भी ये सोच रहे हैं, मिस कर रहे हैं। साइलेंस की एनर्जी है, ठीक है।
Moment to moment just please guide करें। इस वक्त थोड़ा सा आपके पर्सन फैमिली इशू का ना, फैमिली ड्रामा कुछ चल रहा है इनके लाइफ में, ठीक है? बट आपके पर्सन आपको मिस कर रहे हैं, बहुत कोशिश कर रहे हैं अपने परेशानी को दूर कर कर एक नई शुरुआत करने का। तो एक ट्रांसफॉर्मेशन दिख रहा है, change and transformation, death and rebirth की एनर्जी है और वो चेंज है, ठीक है? देखिए, आपसे बात तो करना चाहते हैं, अप्रोच करना चाहते हैं, लेकिन शायद इन्होंने आपको इतना हर्ट कर दिया, इतना परेशान कर दिया है कि इनका माइंड बॉडी सोल ही थक चुका है। अब ये सोच रहे हैं कि मैं कैसे क्या करूं, क्योंकि इन्होंने अगर आपको दिल तोड़ा है तो इन्हें हिम्मत भी जुटाने पड़ेंगे आपसे अपने दिल की बात शेयर करने के लिए, ठीक है? The fool. देखिए, फैमिली ड्रामा चल रहा है, ठीक है? इनके लाइफ में फैमिली ड्रामा बहुत स्ट्रांग चल रहा है। इमोशन, ये सब टू ऑफ सोर्ड। आपके कंफ्यूजन को दूर करना चाहते हैं। मुझे लग रहा है बहुत सारे व्यूअर्स यहाँ पे आपके अंदर काफ़ी कॉन्फिडेंस लेवल आया है, ठीक है? जस्टिस, सेवन ऑफ सोर्ड्स। देखिए, कभी-कभी आपके पार्टनर की कहा ना एनर्जी बहुत ज़्यादा ये हो रही है। देखिए, सेवन ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी जस्टिस है, द चैरियट है। ये खुद ही नहीं समझ पा रहे कि इनके साथ हो क्या रहा है, ये क्या सोच रहे हैं, ठीक है? कुछ व्यूअर्स आपके पार्टनर हो सकता है, हस्बैंड वाइफ भी हो सकते हो। यहाँ पे बहुत सारे व्यूअर्स आप लोग में लीगल इशू चल रहा है शायद। तो देखिए, आपके पार्टनर कसम कस की एनर्जी में है, चाहते हैं कि आपके साथ न्याय किया जाए। ये कुछ हस्बैंड वाइफ की वाइब्रेशन है, बट फिर भी कुछ पेरेंट्स इशू आ रहे हैं या फिर कोई ऑब्स्टिकल है जो आप दोनों के बीच में है, ठीक है? यहाँ पे पाइसेस, कैंसर, स्कॉर्पियो की एनर्जी है, लिब्रा, एक्वेरियस, जेमिनाई की एनर्जी है, कैप्रिकॉर्न, टॉरस, वर्गो की एनर्जी है, एरिस, लियो, सैजिटेरियस की एनर्जी है, ठीक है? मुझे लग रहा है कि आज की एनर्जी में मैं बहुत सारे व्यूअर्स आप ही डिस्टर्ब दिखाई दे रहे हो, ठीक है? देखिए, इस रिलेशनशिप में, इस रिश्ते में आप बहुत ज़्यादा इंटरेस्टेड हो, बट आपके अंदर भी कभी गुस्सा, कभी एंजाइटी, कभी खुद को अकेला महसूस करना, थकावट सा महसूस करना, प्रेशर दिख रहा है। बहुत सारे व्यूअर्स आपकी एनर्जी में भी किसी प्रकार का प्रेशर दिख रहा है, ठीक है? लेकिन एक चीज़ है कि आप हार नहीं मान रहे हो। सबसे बड़ी बात कि आप हार नहीं मान रहे हो, अपने कॉन्फिडेंस को लूज नहीं कर रहे हो, ठीक है? ये चीज़ दिख रही है। लेकिन एक बड़ा शिफ्ट मैं देख पा रही हूँ, एक चेंज देख पा रही हूँ। अब ये चेंज कैसा होगा ये आपके एनर्जी पे डिपेंड करता है, ठीक है? क्योंकि कुछ के लिए बहुत अच्छा भी हो सकता है और कुछ के लिए हो सकता है कि आप दोनों में कुछ गलतफहमियां भी हो। तो चेंज जो है दिख रहा है कि कुछ के लिए बहुत पॉजिटिव है, लेकिन कुछ के लिए हो सकता है कि आपके पार्टनर से, उनके पेरेंट्स से या फिर आपके पार्टनर से हो सकता है कि थोड़ा तू तू मैं मैं भी हो, ठीक है? तो ये भी शिफ्ट हो रहा है क्योंकि चेंज भी है और डेथ एंड रिवर्थ की एनर्जी भी है, ठीक है?
देखिए, इनके मन में अभी बहुत सारे निगेटिविटी भी है, ठीक है? और कुछ व्यूअर्स यहाँ पे जब आप परेशानी फील कर रहे हो, कुछ व्यूअर्स आप बहुत ज़्यादा मतलब चाहते तो हो कि खुद पर वर्क करें, अपने थकावट, अपनी परेशानी को दूर करें, क्योंकि बहुत सारे व्यूअर्स देख रहे हैं कि इस पर्सन के लिए आपके अंदर इमोशंस, प्यार बहुत कुछ है, ठीक है? और कहीं ना कहीं जैसे लग रहा है ना कि आप तो अनकंडीशनल लव देते हो, लेकिन यहाँ पे आपके जैसे लग रहा है सोल ही ना, जैसे सोल कहिए, माइंड बोलिए, स्पिरिट कहिए, ये बिल्कुल थका हुआ है। तो बहुत सारे व्यूअर्स आप परेशान दिख रहे हो और किसी प्रकार का आपके ऊपर प्रेशर है, या फिर पेरेंट्स से रिलेटेड कोई प्रेशर हो सकता है, या फिर आपके पार्टनर से रिलेटेड प्रेशर हो सकता है, या लीगल इशू से रिलेटेड प्रेशर हो सकता है। लेकिन चेंज आ रहा है। अब चेंज ये कैसा आएगा ये बाबू आप पे डिपेंड करता है कि आपकी एनर्जी कैसी है, या बहुत अच्छा हो सकता है या फिर कुछ डिसीजन ले सकते हो, ठीक है। ये भी हो सकता है आप आपके पर्सन कुछ डिसीजन ले सकते हैं, या फिर एक नई शुरुआत अच्छे से भी हो सकती है। तो यहाँ पे दो तरह की एनर्जी है, क्योंकि चेंज है ना, तो चेंज में हर हर इंसान के लिए ये सही नहीं कि एक नई शुरुआत बिग हैप्पी चेंजेस हो। कुछ के लिए बिग हैप्पी चेंजेस है और कुछ के लिए मुझे लग रहा है कि पेरेंट्स इशू आ रहे हैं और यहाँ पे किसी के लिए लीगल इशू है, कोर्ट कचहरी के मामले में कुछ परेशानियां चल रही है। देखिए, कुछ व्यूवर्स आपके पार्टनर इस वक्त अपने मन की, अपने दिल की बात शेयर करना चाहते हैं, शेयरिंग की एनर्जी है, लेकिन आपके अंदर का कॉन्फिडेंस तो बढ़ा है, चाहे आप थके हुए हो, हारे हुए हो, या आप कंफ्यूज हो, या फिर आपके आंखें ऊपर पट्टी बड़ी हो, ठीक है। इस पर्सन को आप प्यार करते हो, लेकिन कहीं ना कहीं आपके अंदर जो बदलाव, जो कॉन्फिडेंस आया है, देखिए ये कुछ अचानक से चेंजेस आ रहे हैं आप लोग में। मुझे दिख रहा है कि बहुत सारे व्यूअर्स ये एक अचानक से चेंजेस आपके लाइफ में, आपकी एनर्जी में आते हुए दिख रहे हैं, लेकिन कहीं ना कहीं आपको मन को सुकून नहीं मिल रहा, ठीक है, वो पीस नहीं मिल रहा। आप काफी कोशिश कर रहे हो इस पर्सन को अनकंडीशनल लव दें, चेंज लाएं, चेंज भी दिख रहा है, बट आप चेंज लाने चाहते हो, चेंज लाना चाहते हो। देखिए, कुछ भी हो, आप लोग में बहुत ज़्यादा फाइटिंग, झगड़े भी होते हैं, लेकिन इस पर्सन के लिए ना आप पॉजिटिव ही सोचते हो। भले ही आप गुस्सा कर लो, या आपके अंदर प्रेशर है, गुस्सा है, जिद है, आंखों में पट्टी है, चिड़चिड़ापन है, लेकिन मैं यहाँ देख पा रही हूँ कि इस पर्सन के लिए कहीं ना कहीं आप पॉजिटिव ही सोच रहे हो, ठीक है। ये पर्सन चेंज लाना चाहते हैं। देखिए, इस वक्त ये पर्सन का चेंज आपकी तरफ आना है, आपकी नीड है, ठीक है। ये पर्सन कहीं ना कहीं इनको लग रहा है कि बस आपकी दुआ कबूल हो जाए और आप दोनों में बात और मुलाकात हो जाए, ठीक है। मुझे लग रहा है कुछ व्यूअर्स आपके मन में किसी प्रकार का डर है, ठीक है, वो मिस कर रहे हैं, आप भी मिस कर रहे हो, बट यहाँ पे कुछ व्यूअर्स आपके मन में किसी प्रकार का डर है, चाहे वो पार्टनर से रिलेटेड हो या पेरेंट्स से रिलेटेड हो या उनके पेरेंट्स से रिलेटेड हो।
आप दोनों अलग नहीं होना चाहते हो। और मैं कुछ वर्ष में आपका, मैं देख पा रही हूँ शेयरिंग और स्ट्रेंथ टू ऑफ सोर्स। हो सकता है कि आपकी आंखों पे पट्टी बंधी हुई थी, लेकिन अब ये आंखों की पट्टी आपकी हटती हुई नजर आ रही है। आप कॉन्फिडेंट हो गए हो, भले आप थके हुए हारे हुए, लेकिन हार नहीं मान रहे हो। खुद के प्रेशर परेशानी से आप हार नहीं मान रहे हो, ठीक है। क्योंकि यहाँ पे दिख रहा है कि बहुत सारे व्यूअर्स आपके पार्टनर मिस बहुत कर रहे हैं, पुरानी यादों में खोए हैं और शांति की तलाश में हैं। कुछ वर्ष आप शांति, आप भी शांति खोज रहे हो, जिसे होता है पीस, शांति, अकेले में रहना, कुछ किसी से बातचीत नहीं करना। बहुत सारे व्यूअर्स आप अकेला रहना पसंद कर रहे हो, ठीक है। आप अपने लिए अकेले काफी हो। कुछ व्यूअर्स आप यहाँ पे अपने माइंड बॉडी सोल को हील करना चाहते हो, तो थोड़ा आप अपने ऊपर फोकस भी करना चाहते हो, लेकिन आप भी बहुत मिस कर रहे हो और आपके पार्टनर भी यहाँ पे मिस करते हुए नजर आ रहे हैं। लेकिन यहाँ पे दिख रहा है कि कुछ व्यूअर जितना आप डिस्टर्ब हो, आपके पार्टनर भी डिस्टर्ब बहुत ज्यादा है, ठीक है। देखिए उनको गलतफहमी हो, लेकिन कहीं ना कहीं आप उनको चाहते हो। भले उनको लग रहा है कि आप अब इस रिश्ते में वर्क नहीं करना चाहते या फिर आप इस रिश्ते में इंटरेस्टेड नहीं हो, तो देखिए बाबू, यहाँ आपके पार्टनर ना कहीं ना कहीं ये निगेटिव थॉट्स ये आपको भी ट्रिगर करते हैं, खुद को भी ट्रिगर करते हैं। लेकिन एक चीज है कि knight of pentacles and change the devil, ठीक है। देखिए ये डेवल जो कह रहा है, तो एक चेंज आप लोग के लिए बिग हैप्पी चेंजेस आ रहे हैं। कुछ के लिए बड़ा अप्रोच आपकी तरफ हो सकता है, प्रेशर आपका कम हो सकता है, लेकिन कुछ चेंज देखिए डेवल की एनर्जी भी कहता है कि हो सकता है ये अग्रेसिव है, गुस्सा है, आपके साथ फाइट कर सकते हैं, आप पर गुस्सा दिखा सकते हैं, आपको कंफ्यूज कर सकते हैं। तो कुछ भी और देखिए चेंज जो आ रहा है सबकी अपनी अपनी चेंजेस है, लेकिन चेंजेस आ रहे हैं। क्योंकि आप देख रहे हो कि बहुत सारे मिक्स एनर्जी आजकल आ रही है, चीजें छुपाना, ईगो से डील करना, चाहे वो पेरेंट्स से बात कर रहे हो या ना कर रहे हो, लेकिन कहीं ना कहीं ये पर्सन आपकी तरफ बढ़ना चाह रहे हैं, आपकी तरफ स्टेप बढ़ाना चाह रहे हैं, मन के डर को खत्म करना चाह रहे हैं, ठीक है। तो मुझे लग रहा है इस पर्सन को आपके पास आना ही होगा, क्योंकि द डेवल भी है, एस ऑफ कप्स भी है, नाइन ऑफ कप्स भी है, कप्स भी है और डेथ एंड रिवर्थ भी है। और इस पर्सन को देखिए शेयरिंग की एनर्जी है, ठीक है। शायद ये आपसे कुछ पूछना चाहते हैं या अपने दिल की इमोशंस को शेयर करना चाहते हैं, ठीक है। या आप एक दूसरे को इग्नोर कर रहे हो या एक दूसरे से बातचीत नहीं कर रहे हो, और आप उनसे दूर हो रहे हो। तो देखिए, आप अगर उनसे दूर हो रहे हो, मैंने कहा कि बहुत सारे वर्ष आपके पार्टनर को आपसे सवाल करना है और आप जवाब दोगे, वो वाली वाइब्रेशन है। कुछ वर्ष आपके पार्टनर अपने दिल के इमोशंस को शेयर करना चाहते हैं कि तुम मेरे लिए कितने इंपॉर्टेंट हो, लेकिन मन में डर दोनों को ही यहाँ पे दिख रहा है। कुछ वर्ष आपके पार्टनर को भी डर है, कुछ वर्ष आपके मन में भी डर है, लेकिन एक चेंज आ रहा है। ईश्वर करे सबकी इच्छाएं पूर्ण हो, क्योंकि नाइन ऑफ कप्स की एनर्जी है, द फुल की एनर्जी है, जजमेंट की एनर्जी है, जस्टिस की एनर्जी है, लेकिन ये पर्सन है परेशान। देखिए, यहाँ पे आप दोनों के बीच में रीजंस कोई भी हो, चाहे वो पेरेंट्स हो या आप दोनों के रिलेशनशिप में एक दूसरे पे विश्वास ना हो, ठीक है। तो ये पर्सन जो भी ये दिखावा अब तक करते आ रहे थे, तो ये अपने आंखों की पट्टी को हटाना चाहते हैं। और देखिए, सही बात है कि इस पर्सन के अंदर कुछ ना कुछ चेंजेस मैं देख पा रही हूँ इस रिश्ते को लेकर। The sure की भी एनर्जी है कि कुछ ना कुछ चेंजेस आ रहा है। और इस पर्सन के अंदर जो परेशानी हो रही है, आप देख रहे हो कि किस तरह के ये पर्सन ट्रिगर खुद को कर रहे हैं। ये जान लीजिए कि आपके बगैर उनका हाल क्या हो सकता है, ठीक है। कितने निगेटिविटी भरे हुए इस इंसान के दिलो दिमाग में, आप देख रहे हो। और ये निगेटिविटी जो होती है, कितने प्रकार की एनर्जी निगेटिव थॉट्स को पैदा करती है, ठीक है। तो जिस तरह की एनर्जी है, देखिए यहाँ पे अवेयरनेस, कुछ व्यूअर्स आपके पार्टनर को किसी तरह का फाइनेंस भी कुछ अच्छा होता हुआ दिखाई दे रहा है। देखिए यहाँ पे है आइसोलेशन, तो कहीं ना कहीं व्यूअर्स जी आपके पार्टनर घुटन की एनर्जी में है। देखिए यहाँ एक चीज दिख रहा है कि ये कुछ जानबूझकर नहीं कर रहे थे, ठीक है, ऐसा वो कहना चाहते हैं, आपसे दूर नहीं होना चाहते थे, लेकिन ये हुआ, ये चेंज आया। लेकिन इस चेंज के बाद ये आपको समझ पा रहे हैं और आप उनको समझ पा रहे हो। लेकिन इस पर्सन को देखिए, द डेविल की भी एनर्जी है, फोकस है, ठीक है। ये पर्सन फोकस बहुत ज्यादा है कि उन्हें आपका, उनसे मतलब उन्हें आपका प्यार चाहिए, ठीक है। जितने ये डिस्टर्ब है, आइसोलेशन की एनर्जी में है, जितने हारे हुए, जहां इनको शांति मिल नहीं रही है, पीस नहीं मिल रहा, तो ये पर्सन आपके साथ नई शुरुआत चाहते हैं या अप्रोच करना चाहते हैं। कुछ पास्ट की बातों को याद करें, आप दोनों के बीच में क्या कुछ हुआ। लेकिन कुछ लोग हैं यहाँ पे, कुछ लोग हैं जो बिल्कुल नहीं चाहते हैं कि आप दोनों का साथ हो या मिलन हो या यूनियन हो। लेकिन यहाँ आपके पार्टनर कहना चाहते हैं, मैं भी मिस कर रहा हूँ, तुम भी मिस कर रहे हो, तो कहीं ना कहीं हम दोनों को एक दूसरे की जरूरत है।
तो आपके पार्टनर इस रिलेशनशिप में और लाइफ में भी आगे बढ़ना चाहते हैं और इस रिलेशनशिप में भी आगे बढ़ना चाहते हैं। लेकिन रही बात आप लोग के बीच में गलत फहमियाँ, तो कुछ व्यूअर्स यहाँ फोर ऑफ पेंटिकल्स की एनर्जी देख रहे हो, तो ये फोर ऑफ पेंटिकल्स की एनर्जी ये भी दिख रहा है कि देखिए कुछ चीजें ये दबा रहे हैं, छुपा रहे हैं, चाहे वो चीजें कुछ भी हो, चीजें कुछ भी हो, ये चीजें छुपा रहे हैं, चाहे वो आपका प्यार हो या इमोशंस हो, चाहे इस रिलेशनशिप को ये बचाना चाहते हैं। कुछ पैसे से रिलेटेड भी, ठीक है, जिस तरह आपके पार्टनर का फाइनेंशियली जैसे बिजनेस हो, जॉब हो या फैमिली बिजनेस होता है, उसमें कुछ ऐसे इस वक्त लॉसेस से ये गुजरे हैं जहां वो पर्सन इस वक्त कहीं ना कहीं अपने काम पर भी फोकस करना चाहते हैं, चाहे तो रिलेशनशिप को बचाना चाहते हैं, पैसे को भी बचाना चाहते हैं, अपने काम को भी बचाना चाहते हैं और अपने इमोशंस आप, आपको और अपने प्यार को भी बचाना चाहते हैं। लेकिन कभी-कभी इनके दिलो दिमाग में कभी ऐसी चीज हावी हो जाती है जो वो आपसे छुपाने लगते हैं। लेकिन यहाँ पे ये पर्सन आपके बगैर अधूरा भी फील कर रहे हैं। लेकिन बहुत सारे व्यूअर्स यहाँ पे दिख रहा है कि विश फुलफिलमेंट की एनर्जी है, बहुत सारे व्यूअर्स आपके तरफ आपके पार्टनर आ रहे हैं और वो चाहते हैं कि आपके साथ एक नई शुरुआत हो। मुझे लग रहा है जिस तरह की एनर्जी है ना आपके पार्टनर की, आप देख लो ना चारों तरफ से इस बंदा, इस बंदी का ना जो घुटन वाली वाइब्रेशन है, द श्योर की एनर्जी, शेयरिंग की एनर्जी है, द डेविल की एनर्जी, चेंज की एनर्जी है और यहाँ पे स्ट्रेंथ की एनर्जी। इस पर्सन को क्या लग रहा है कि जैसे होता है ना इंसान आगे बहुत, अब ये बहुत आगे निकल चुका है या निकल चुकी है, मेरे हाथ नहीं आने वाला, नहीं आने वाली। तो आइसोलेशन की एनर्जी इसलिए कि कुछ मेमोरीज, कुछ पास्ट की बातें याद कर रहे हैं, मन में डर भी है, ठीक है, क्योंकि आप में काफ़ी बदलाव आया है, काफ़ी कॉन्फिडेंट हुए हो, आपका कंफ्यूजन क्लियर हो रहा है। कुछ वर्ष जो आप अपने लाइफ में चेंजेस लेकर आ रहे हो, इस पर्सन को घुटन सी हो रही है और ये पर्सन चेंज लाने की कोशिश लगातार कर रहे हैं, ठीक है। सबसे बड़ी बात इनके मन में डर भी है कि क्या आप इनको चाहते हो, क्या इस रिश्ते में आप इंटरेस्टेड हो। सबसे बड़ी बात ये निकल कर आ रही है, ठीक है। एक बात ये भी चल रही है कि ये पर्सन प्यार तो करते हैं लेकिन परेशानियां बहुत हैं, ठीक है। देखा जाए तो ये पर्सन घुटन की एनर्जी में क्यों है, क्यों डर लग रहा है, क्यों इतने डिस्टर्ब हैं, क्योंकि उन्हें एहसास है कि आप उनसे दूर जा रहे हो और कितनी ज़रूरत है उन्हें आपकी, ये तो आपके पर्सन ही समझ पा रहे हैं, ठीक है। तो कुछ अचानक से चेंज आ रहा है, ठीक है, कुछ अचानक से एक बड़ा चेंज आ रहा है।
देखिए, कुछ व्यूअर्स आपके पार्टनर को ना अपनी खुशी की पड़ी थी, ठीक है, और आज भी बहुत सारे व्यूअर्स आपके पार्टनर को अपना करियर, अपना फोकस, अपना काम, अपना गोल्स पे भी फोकस है, ठीक है, लेकिन ये इस वक्त डिस्टर्ब हैं, ठीक है, खुद को रोक भी नहीं पा रहे हैं, ना ही खुलकर ये एक्सप्रेस कर पा रहे हैं आपसे, ठीक है, मजबूरी हो, परेशानी हो या रीजन्स हो, ठीक है। तो ये इस पर्सन के मन में डर भी है, लेकिन कभी कभी इस पर्सन के अंदर ना अपने काम पर भी फोकस की एनर्जी है, ठीक है। जितना प्यार जरूरी है उतना इनके लिए काम भी जरूरी है। तो कुछ प्रेशर काम का है। देखिए यहाँ पे पैसे भी छुपाना चाहते हैं, अपने गोल्स को भी छुपाना चाहते हैं, अपने रिश्ते को भी बचाना चाहते हैं, अपने प्यार, अपने इमोशंस को भी हाइड कर रहे हैं। तो कभी-कभी इनके दिमाग में मूड स्विंग्स भी हो रहे हैं। क्या आप काफ़ी स्मार्ट हो गए हो, ठीक है, सही बात है, आप खूबसूरत हो, स्मार्ट हो, बहुत अच्छे हो, ठीक है, आप काफ़ी कॉन्फिडेंट हो गए, लेकिन आपकी तरफ बढ़ने के लिए भी ना, आपसे बात करने के लिए आपको अप्रोच भी करना चाहते हैं तो आपको पता है कि इनको मनाना पड़ेगा, बहुत कोशिश करनी होगी, क्योंकि कहीं ना कहीं आप काफ़ी स्मार्ट हो चुके हो, ठीक है। और देखा जाए तो इस व्यूअर्स जी आप भी इनको मिस कर रहे हो, इनको प्यार करते हो, लेकिन इस वक्त इस पर्सन को ना, जैसे होता है ना एक जुनून होता है, चेंज लाना है, एक पैशनेट एनर्जी, इमोशंस भरा और द डेविल की एनर्जी, इनके अंदर एक पैशन कह सकते हो, जुनून कह सकते हो कि मैं तुम्हारे बिन अधूरा हूँ, चाहे कुछ भी हो, मुझे मिलना है, मुझे पाना है। लेकिन मन में एक डर जरूर है, क्योंकि इन्होंने अगर आपको परेशान ट्रिगर किया है, आपको दुख दिया है, दर्द दिया है, तो भाई इनको तो हिम्मत जुटानी पड़ेगी ना अप्रोच करने के लिए कि आप क्या चाह रहे हो, आप क्या नहीं चाह रहे हो। आपके बदलाव देखकर भी इनके मन में बहुत सारी बातें आ रही हैं, ठीक है। तो इस पर्सन के अंदर देखिए प्यार ही, इमोशन सब कुछ है, लेकिन इन्होंने जो आपके साथ किया है तो यहाँ एक चीज जरूर दिख रही है कि इस पर्सन को सौ बार सोचना होगा आपको मनाने के लिए, इस रिश्ते पे, रिश्ते में बदलाव लाने के लिए। लेकिन यहाँ एक अचानक शिफ्ट कुछ करने वाला है, जो चेंज एंड शेयरिंग की एनर्जी है, ठीक है। या वो अचानक से आपसे बातचीत करे, या अचानक से आपको कमिटमेंट दे दे, या अचानक से आपसे मिलने चले आए, अचानक से आपको अनब्लॉक कर दे, अचानक से अपने पेरेंट्स को मना ले, अचानक से आपके पेरेंट्स से बात कर ले, कुछ भी अचानक से हो सकता है। ये चेंज है और मिक्स एनर्जी, ये अचानक वाली एनर्जी है, ठीक है। कुछ व्यूअर्स आप अपने आप को अपने आप से बात कर रहे हो, ठीक है। बहुत सारी व्यूअर्स यहाँ मैं देख रही हूँ कि कहीं ना कहीं आपका जो होता है ना, इंसान थक जाता है, जैसे बॉडी काम नहीं करता, दिमाग काम नहीं करता, सोल काम नहीं करता, जैसे लग रहा है कि आपका कोई सपोर्ट सिस्टम ही ना हो, चाहे वो पेरेंट्स हो, फैमिली हो, आपके खुद के बच्चे हो या आपके खुद के भाई बहन हो, जो भी हो, जैसे लग रहा है आपके लिए सब कुछ बेकार है। ये थकावट, ये बेचैनी सिर्फ आप महसूस कर रहे हो, ठीक है। लेकिन एक चीज है कि इस पर्सन के लिए आप इमोशंस में देख पा रही हूँ, मतलब कि इस पर्सन के लिए आप काफी इंटरेस्टेड हो, बहुत मिस कर रहे हो आप ही, लेकिन यहाँ पे एनर्जी है, मिस कर रहे हैं, लेकिन कुछ निगेटिविटी है, परेशानियां हैं, मोमेंट टू मोमेंट आपकी तरफ स्टेप बढ़ा रहे हैं, लेकिन इन्हें भी तो जानना है कि आपके दिल और दिमाग में क्या कुछ चल रहा है। हुँ?
ठीक है? उनको लगता है कभी कभी कि शायद, देखिए इनके भी मन में कभी कभी लग रहा है कि शायद आपको अपनी खुशी की पड़ी है, आप इनके बारे में फील नहीं कर रहे हो, इनके इमोशंस को नहीं समझ पा रहे हो, उनके मन की बात को आप नहीं समझ पा रहे हो। तो किसी प्रकार का जिद भी है इनके अंदर, या आपको अप्रोच करें, या पेरेंट्स से बात करें, या आपके साथ नई शुरुआत करें, और जो भी चेंज आ रहा है ये अचानक आ रहा है, क्योंकि पैशन जुनून बहुत ज्यादा है। और देखिए गुस्से के साथ साथ अट्रैक्शन भी है, पैशनेट एनर्जी भी है। ये कहना चाहते हैं कि मैं तुम्हारे सारे कंफ्यूजन को दूर करूंगा या दूर करूंगी, लेकिन मैं खुद से दूर तुम्हें कैसे जाने दूंगा। सबसे बड़ी बात इनके मन में डर भी है। कुछ व्यूअर्स आप अगर थकावट महसूस कर रहे हो बाबू, यहाँ पे खुद पर वर्क कीजिए, थोड़ा सा अपने आप को अकेले रखिए, अकेले रहकर किसी से बातचीत ना करने का दिल कर रहा हो तो अपने लाइफ में एक मतलब कहा जाए, ऐसा नहीं कि आप स्ट्रेस में चले जाओ, कुछ ऐसे चीज सुनो, ऐसे चीज करो, पेंटिंग करो, सिंगिंग करो, ठीक है, कुछ पेंटिंग वगैरह करते हो उसको करो, सिंगिंग करो, ठीक है, कुछ करो। या फिर आप किसी तरह का अजपा जाप है, जैसे आप भजन अजपा जाप मन में करो, मतलब अपने आप को अगर आप स्टक वाली एनर्जी में हो तो वो चीज को आप करो, उससे क्या होगा कि निगेटिविटी आपकी रिलीज होगी, पीस मिलेगी, इमोशंस आएगा आपके, आपके अंदर जो इमोशंस आएगा जो वो भी फील करेंगे, ठीक है। तो अपने माइंड बॉडी सोल को थोड़ा सा रेस्ट दीजिए, ठीक है। स्पेस दिया है तो खुद को भी फील कीजिए और उनको हील कीजिए, ठीक है। बहुत सारी व्यूअर्स आपकी एनर्जी में भी मैं देख पा रही हूँ कि बहुत सारी व्यूअर्स आप ही परेशान दिख रहे हो, ठीक है। हो सकता है अभी किसी से आप बातचीत नहीं कर रहे हो, इस पर्सन की वजह से आप इतना कुछ कर रहे हो जहां आपको, आपको पता है कि ये पर्सन आपके बिना अधूरे हैं, ठीक है, ये भी आपको पता है, लेकिन कभी-कभी गलतफहमियां निगेटिविटी हावी हो जाती है, तो हो सकता है आप बहुत ज्यादा निगेटिव सोचने लग रहे हो, लेकिन ऐसा नहीं है, मजबूरी परेशानियां सब आएंगी। लेकिन आज इस पर्सन को देखिए, मजबूरी भी है, तरफ भी है, बेचैनी भी है, आपका साथ भी चाहिए, दिल की बात शेयर भी करना चाहते हैं, लेकिन आप तक पहुंचने के लिए, अप्रोच करने के लिए, कंफ्यूजन दूर करने के लिए इन्हें क्या करना होगा, हिम्मत जुटाना होगा, इनके मन को डर को खत्म करना होगा। आप नाराज हो, गुस्सा हो, कंफ्यूज हो, किसी बात को लेकर आप लेकर बैठ चुके हो, तो ये चीज इनके मन में भी हो रहा है, लेकिन ये चेंज लाना चाहते हैं, ठीक है, ये पर्सन चेंज लाना चाहते हैं क्योंकि अपने दिल की बात शेयर करना चाहते हैं, मिस कर रहे हैं। और देखिए डेविल की एनर्जी देखा जाए तो यहाँ भी है, ठीक है, यहाँ पे पेरेंट्स फैमिली इशू बहुत है जो नहीं चाहते हैं, चाहे आप लोग में कास्ट इशू, एज गैप हो, रिलीजन इशू, या आप दोनों हस्बैंड वाइफ हो, जहां लीगल इशू की बातें चल रही है। देखिए धोखे चीटिंग की बात आ रही है जरूर। कोई देखिए कभी-कभी आप ऐसा भी लग रहा है कि आपके अंदर जो कॉन्फिडेंस आया है तो ये आपके साथ जस्टिस करना चाहते हैं, लेकिन कभी-कभी सेवन ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी यहाँ कुछ व्यूअर्स आप सोच रहे हो क्या दोनों ही एक जैसा सोच रहे हो, कुछ व्यूअर्स सोच रहे हैं कि ये बंदा या बंदी मेरे साथ माइंड गेम खेल रहा है, ठीक है? कुछ वर्ष आपके पार्टनर के बारे में आप सोच रहे हो या आपके पार्टनर आपके बारे में सोच रहे हैं, ठीक है? कि आपके साथ माइंड गेम खेला जा रहा है या वो सोचे कि मेरे साथ माइंड गेम खेल रहे हो। तो कुछ व्यूअर्स आप लोग में कंफ्यूजन काफ़ी है, माइंड गेम, धोखे, चीटिंग, लेकिन यहाँ पे प्यार भी है, इमोशंस भी है, ठीक है, चाहत भी है। ये पर्सन आपके तरफ आना चाहते हैं, तो इस कंफ्यूजन को वो दूर करना चाहते हैं, मन के डर को खत्म करना चाहते हैं, दिल की बात शेयर करना चाहते हैं और एक नया चेंज आ रहा है क्योंकि the sure की एनर्जी है, कुछ अच्छा चेंज भी आ रहा है, ठीक है। Be positive, be strong, manifestation कीजिए, मन की निगेटिविटी को दूर कीजिए तो एक बिग हैप्पी चेंजेस भी आएंगे। क्योंकि ये पर्सन की एनर्जी आप देख रहे हो कि किस तरह के खुद को ट्रिगर करते हुए नजर आ रहे हैं। कुछ फाइनेंशियली भी आज आपके पार्टनर को गुड न्यूज मिल सकते हैं, ठीक है। और यहाँ घुट रहे हैं, रो रहे हैं, तड़प रहे हैं, लेकिन वो आपसे मिलना चाहते हैं। देखिए, हो सकता है कि कुछ ऐसी बातें हैं जो आपसे कहना नहीं चाहते हैं, फैमिली से रिलेटेड हो सकती है, ठीक है, करियर से रिलेटेड हो सकता है, कुछ लॉस हुआ हो, चीज़ें छुपाई गई हो, हो सकता है कि हर बात आपको बोलकर बताकर आपसे आपको हट नहीं करना चाहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे एक मेजर शिफ्ट कहे कह सकते हो, कुछ चेंज आ रहा है, लेकिन इस वक्त आपके पार्टनर के अंदर बहुत दुविधा है और कुछ वर्ष आप जो थके हुए यहाँ आपको अपनी हीलिंग की ज़रूरत है। माइंड बॉडी सोल को हीलिंग दीजिए, इग्नोर मत कीजिए, ठीक है। आप दोनों एक दूसरे से प्यार करते हो, दोनों ही एक दूसरे से इंटरेस्टेड हो, लेकिन जानते हो जहां सच्चा प्यार होता है बहुत सारे लोग खड़े हो जाते हैं एक दूसरे को हटाने के लिए, तोड़ने के लिए। जिनके लिए आप अच्छा भी कर रहे हो वो भी आपको ट्रिगर करते हैं, जिनके लिए आपने किया है वो भी आपको ट्रिगर करना शुरू करते हैं, जबकि आपके मन में कुछ ऐसी बातें नहीं होती किसी के लिए कि मैं किसी को बुरा चाहूँ, ठीक है। आपका सोल ऐसा है कि कभी भी किसी के लिए बुरा नहीं चाहता, लेकिन एक इंसान है जो मन में कभी-कभी उसको भी कोई दिल तोड़ता है तो इंसान के मुंह से कई बातें निकल जाती हैं, वो वाली बात है। लेकिन कहीं ना कहीं आप सबके लिए ज़रूरत बने हो, सबकी हेल्प किए हो, ठीक है। थोड़ा आज अपने लिए भी वर्क करो, प्रेशर से निकलो, थकावट से निकलो, जहां आपकी तरफ हीलिंग आएगी उनके तरफ भी हीलिंग होएगी, ठीक है। तो देखिए आपके पार्टनर घुटन की एनर्जी में है, याद कीजिए, लेकिन आपसे मिलना चाहते हैं, चेंज लेकर आना चाहते हैं, आपको पाना चाहते हैं, क्योंकि देखिए अगर आपको उन्होंने नाराज किया तो उनके मन में डर भी है, इनको अंदर से कॉन्फिडेंस भी बढ़ाना है, क्योंकि आपका सामना करना, आना है, मिलना है, और आपसे कैसे बात करें, कैसे अप्रोच करें, क्या कहकर वो आपको मनाए, क्योंकि इन्होंने आपको तो हट किया है, ठीक है। तो इस वजह से आपके पार्टनर कंफ्यूजन दूर करना चाहते हैं, हिम्मत जुटा रहे हैं। अगर किसी को लग रहा है कोई एक दूसरे के साथ माइंड गेम खेल रहा है तो देखिए बाबू, बातचीत कर कर ही कोई चीज़ का समाधान हो सकता है, ठीक है। तो देखिए चेंज आ रहा है, किसके लिए कैसा चेंज आ रहा है, कुछ के लिए बहुत अच्छा चेंज है, लेकिन सेवन ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी आई है। अब कौन क्या किसके साथ माइंड गेम खेल रहा है ये तो भगवान जाने, ईश्वर जाने, ऐसा नहीं होना चाहिए।
लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप है। कुछ लोग यहाँ पे अब्रॉड से रिलेटेड काम या बिजनेस कर रहे हो या ट्रैवल कर रहे हो, ठीक है। Four of pentacles, three of wands. तो यहाँ कुछ व्यूअर्स आप या आपके पर्सन कोई जो है जॉब हो, बिजनेस हो, अब्रॉड से रिलेटेड कुछ मुझे दिख रहा है। और चाहे वो गोल्स हो, चाहे वो आ, किसी का बिजनेस हो या ट्रैवल हो, ये चीज़ दिख रहा है। आप और आपके पार्टनर के बीच में ऐसा कुछ लॉन्ग डिस्टेंस भी है, या आप दोनों अब्रॉड में रहते हो, या फिर एक कोई अब्रॉड में रहता है जो काम के सिलसिले में है, बिजनेस के सिलसिले में है, जो ट्रैवल करना चाहते हैं, डिस्टेंस को कम करना चाहते हैं। देखिए ये आ रहे हैं, आने की कोशिश कर रहे हैं, पैशनेट एनर्जी, स्टेबिलिटी के बारे में सोच रहे हैं, लेकिन ये स्टक है इस वक्त। अब ये स्टक है, ये कुछ नहीं कर पा रहे हैं, लेकिन वो आपके लिए सब कुछ करना चाहते हैं, बैलेंस क्रिएट करना चाहते हैं, लेकिन ये स्टक है, बंधे हुए हैं। इस वक्त ये स्टेबिलिटी के बारे में सोचे हैं, आपके बारे में, करियर के बारे में, गोल्स के बारे में, ये सारा कुछ सोचे। लेकिन यहाँ पे कहा जाए तो आपके पार्टनर को इस रिश्ते में किसी की सपोर्ट की ज़रूरत है। ज़्यादातर आपकी कुछ बड़े पेरेंट्स या फैमिली की इनको सपोर्ट की ज़रूरत है। इस रिश्ते को लेकर, करियर को लेकर, बिजनेस को लेकर एक सपोर्ट चाहिए। इस रिलेशनशिप पर भी ये काम करना चाहते हैं, लेकिन इनको इस वक्त कोई सपोर्ट नहीं कर रहा, ठीक है। इस पर्सन को कोई सपोर्ट नहीं कर रहा है, इसलिए इस वक्त ये स्टक और परेशान है। लेकिन वो घुटन वाली एनर्जी है, क्योंकि इनके मन में है कि उन्होंने आपके साथ गलत किया है, तो आपसे अपने दिल की बात कहकर वो रिश्ते को बैलेंस करें, कंफ्यूजन दूर करें। लेकिन मन में डर भी है, काफी डर है, ठीक है, मन में डर भी है, तन्हाई भी है, अकेलापन भी है, लेकिन आप चाहिए ये वाली एनर्जी है, ठीक है। साईं बाबा का संदेश ले लेती हूँ। आज साईं बाबा आपको क्या कहना चाहते हैं? बाबा मेरे व्यूअर्स के लिए संदेश दीजिए। साईं बाबा, साईं बाबा, विपुलता, जल्द ही आपके विपुलता का उपहार ग्रहण करेंगे। बहुत जल्द कुछ खुशखबरी मिलने वाली है, ठीक है। भरोसा, आस्था, ठीक है, बाबा कह रहे हैं भरोसा और आस्था आपके भय तथा चिंता से भी मजबूत आपकी आस्था है, तो अपने आप को कमजोर मत समझिए, ठीक है। जो चिंता है वो भय ना, वो चिता के समान होती है, याद रखिएगा। लेकिन जो आपकी आस्था है वो बहुत स्ट्रांग है, आपका भरोसा जो आस्था वो बहुत स्ट्रांग है। चीजें सब कुछ बेहतर है, जितने उथल पुथल हो रहे हैं बहुत बढ़िया होने वाला है, बिग हैप्पी चेंजेस आने वाला है, क्योंकि बाबा भी यही कह रहे हैं जल्द ही आप विपुलता का उपहार ग्रहण करोगे। क्या बात है। और मन के भय को, चिंता को दूर कीजिए, आपके मन की आस्था बहुत ही पावरफुल है और मजबूत है। मैनिफेस्ट कीजिए और लाइफ में आगे बढ़िए। बाबा भी कह रहे हैं कि बहुत सारे व्यूअर्स आपकी तरफ एक बिग हैप्पी चेंजेस आ रहा है, क्योंकि आपके पार्टनर खुद घुटन की एनर्जी में, परेशानी की एनर्जी में खुद को ट्रिगर करें, क्योंकि उनकी जिंदगी में आप नहीं हो। बहुत तन्हा, बहुत अकेले रह गए हैं, लेकिन वो आपसे मिलना चाहते हैं। कुछ के लिए ट्रैवल भी दिख रहा है और ये बहुत जल्द आपसे मिलना चाहते हैं, आपकी तरफ आना चाह रहे हैं। दिल की बात सारे शेयर कर देना चाहते हैं, इस रिश्ते में बैलेंस चाहते हैं। आपके मन में जो भी दुविधा है, कंफ्यूजन है, इसे दूर करना चाहते हैं, लेकिन मन का डर है कि आपको अप्रोच करें तो कैसे करें, ये वाली वाइब्रेशन है। बस मुझे तुम चाहिए। तो एक बिग हैप्पी चेंजेस और बाबा का भी संदेश आ गया है, भरोसा और आस्था, ठीक है। और आप इतने स्ट्रांग हो, आपका आस्था इतना स्ट्रांग है कि कुछ भी आपके तरफ आ सकता है। बहुत सारे व्यूअर्स आपको गुड न्यूज मिलने वाला है, ठीक है। तो ये आज दोपहर की एनर्जी आपके पार्टनर की। वीडियो अच्छी लगे डियर तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you so much, God bless you.